हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Drishti PCS के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे आपके सामने डिजिटल बोर्ड पर दिखाई पड़ रहा होगा Chandrayaan-3 की सफलता के बाद ISRO के अगले मिशन क्या हैं। बेहद जरूरी सेशन होने वाला है दोस्तों, आप लोग लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। आपको इसमें जितने भी आगामी जो नियोजित मिशन हैं ISRO के, सभी मिशन के बारे में हम लोग एक इन जनरल चर्चा करेंगे, शॉर्ट तरीके से चर्चा करेंगे संक्षिप्त में। और आप देखेंगे कि ये ना केवल आपके पीटी स्तर के एग्जामिनेशन के लिए बल्कि साथ ही साथ मेंस स्तर के एग्जामिनेशन में भी सहयोगी पॉइंट साबित होंगे, नहीं होती है। चलिए हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। सेशन थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन बिल्कुल डिटेल में आप देखेंगे चीजों को इसमें डिस्क्राइब किया जाएगा और आप लोग बने रहिएगा लास्ट तक। तो आप देखें यहां पर आज का फैक्ट क्या है, sun mission, Japan collaboration and more, what has ISRO planned after Chandrayaan-3 success. देखिए चंद्रयान की सफलता ISRO के लिए और भारत के लिए खासकर बड़ी अच्छी खबर है, बड़ी अच्छी न्यूज है कि Chandrayaan-3 की सॉफ्ट लैंडिंग हो गई है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर। तो ये एक अच्छी खबर है और ये हमें गौरवान्वित भी करती है कि हमारा देश जो है अंतरिक्ष क्षेत्र में काफी प्रगति कर रहा है। लेकिन क्या आप ये कहेंगे कि Chandrayaan-3 की सॉफ्ट लैंडिंग होने के बाद Chandrayaan-3 का मिशन या जो उद्देश्य, जिस उद्देश्य के लिए भेजा गया है वो पूरा हुआ है? तो अभी इसका उत्तर होगा नहीं, क्योंकि Chandrayaan-3 के भेजे जाने के कई उद्देश्य हैं, उसके बारे में भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। ISRO के और आगे के प्लान क्या है उसके बारे में भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। चलिए हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि चंद्रयान ISRO की आगे की परियोजनाएं क्या हैं। देखिए आप, आप यहां पर देखें, लूपेक्स पहला दिखाई पड़ता है। ये ISRO और जापान की स्पेस एजेंसी की सहायता से, मदद से ये मिशन भेजा जाएगा, 2024-25 के लिए है। aditya l1 Chandrayaan-3 के सफलता के बाद जिसकी जोर शोर से तैयारी चल रही वो aditya l1 है। तो aditya l1 भारत का पहला सौर मिशन है। बहुत रिसर्च करके मैं इस बात को ये सेशन ले रहा हूं। मैंने ISRO की वेबसाइट देखी है, द हिंदू अखबार देखा, इंडियन एक्सप्रेस देखा, 8-9 घंटे ढंग से तैयारी की, उसके बाद मैं आपके सामने आया हुआ हूं, तो आप लोग भी ढंग से देखिएगा, ठीक है। तो aditya l1 है, फिर उसके बाद में वीनस मिशन है। भाई हम लोग तो सांझ का और भोर का तारा जो है वीनस को बोलते हैं, और उसके लिए भी ISRO क्या है, मिशन एक भेज रहा है उसके बारे में जानने के लिए। gaganyaan mission, अंतरिक्ष में मानव को भेजने की जो परिकल्पना की गई है वो भी हमें देखने को मिलेगा। तो 4 मिशन हमारे सामने है, इसके बारे में हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। अब बात यहां पर यह है कि Chandrayaan-3 लैंडिंग के बाद आगे के अनुसंधान क्या है। जैसे मैंने आपको बताया कि Chandrayaan-3 के माध्यम से सॉफ्ट लैंडिंग करना, खासकर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर, ये एक जटिल कार्य था। ये बात एकदम सही है और इसका इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि रसिया का लूना 25 इसी प्रक्रिया में फेल हो गया और चंद्रमा, जो चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करना था वो नहीं हो पाया, लेकिन वहीं ISRO का Chandrayaan-3 सफल हो गया। तो इस बात से अंदाजा लग सकता है कि ये काफी जटिल काम था। तो क्या इसका उद्देश्य पूरा हो गया? तो जवाब है नहीं। सॉफ्ट लैंडिंग तो एक प्रकार से एंट्री करने की बात हुई कि आप चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एंट्री किए हैं, ठीक है। तो आप यहां पर इमेज के माध्यम से देखें, ये आपका विक्रम लैंडर है, सभी लोग अवगत ही होंगे क्योंकि कई सारे वीडियो जो है वो आ चुके हैं यूट्यूब पर। प्रज्ञान रोवर यहां पर छह पहियों वाला ये नीचे उतरा। अब यहां पर प्रज्ञान रोवर जो छह पहियों वाला है ये नीचे उतरेगा और नीचे उतरने के बाद में इसमें दो इंस्ट्रूमेंट लगे हुए हैं। दोनों इंस्ट्रूमेंट की मदद से वहां के आसपास के चट्टान की, देखिए यहां पर समझिए इसका उद्देश्य क्या है, चट, चट्टानों की और उसके साथ साथ में चट्टानों की और मिट्टी की, मिट्टी की रासायनिक, रासायनिक और मौलिक, मौलिक जांच की जाएगी, ठीक है, या अनुसंधान किया जाएगा। तो पहला उद्देश्य तो इसका यह है कि ये जो रोवर उतरा है प्रज्ञान रोवर, ये वहां के चंद्रमा की सतह की जांच करेगा कि चट्टान किस तरीके के हैं, वहां की मिट्टी किस तरीके की, उसकी रासायनिक संरचना क्या है। तो पहली बात यह है। दूसरी बात यह है कि वहां पर इसकी भी संभावना का पता लगाना है कि क्या वहां पर कोई बर्फ का क्षेत्र है, तो आइस की उपस्थिति, आइस की उपस्थिति, आइस की उपस्थिति की जांच, की जांच करना भी इसका उद्देश्य है। आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। बाकी चीजें Chandrayaan-3 में रोवर का क्या नाम, ये सब तो आप अवगत ही होंगे। और यहां पर आप देखेंगे कि लैंडर में, लैंडर भी जहां पर है वहां लैंडर में भी कुछ इंस्ट्रूमेंट लगे हुए हैं, कुछ उपकरण लगे हुए हैं जो वैज्ञानिक जांच करेगी उस स्थान की। तो आप देखेंगे कि दो चीजें हैं। दूसरी बात यह है कि दो उपकरण इसमें कौन-कौन से लगे हैं, इनके बारे में थोड़ा हम लोग देखने की कोशिश करते हैं कि दो उपकरण कौन-कौन से लगे हुए हैं। तो देखें यहां पर पहला आप देखेंगे जो आपका प्रज्ञान रोवर, इसमें दो उपकरण लगे हुए हैं। एक तो आपका लगा हुआ है APXS और दूसरा आपका क्या लगा हुआ, दूसरा लिप्स लगा हुआ है। अब यहां पर देखें APXS का मतलब क्या है, अल्फा, अल्फा पार्टिकल पार्टिकल एक्सरे, फिर उसके बाद में स्पेक्ट्रोमीटर। तो अभी जो मैंने बताया कि जो इसका उद्देश्य है, ये इन्हीं दोनों इंस्ट्रूमेंट, इन्हीं दोनों उपकरण के मदद से इन उद्देश्यों की पूर्ति की जाएगी, जांच की जाएगी। लिप्स का मतलब क्या है? लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन, फिर उसके बाद में स्पेक्ट्रोस्कोप। तो ये दो जो उपकरण लगे हुए हैं, इन दोनों उपकरणों के माध्यम से मैंने आपको बताया कि चट्टान और मिट्टी की रासायनिक एवं मौलिक जांच की जाएगी, साथ ही साथ आइस की भी प्रेजेंस की बात की जाएगी, देखी जाएगी कि क्या यहां पर आइस उपस्थित है, ताकि भविष्य में अगर किसी प्रकार का मिशन भेजा जाए फिर चंद्रमा पर तो वो एक प्रकार से ईंधन का काम कर सके। ठीक है, तो इन दोनों चीजों की चर्चा की जा रही। अब हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि क्या ये ISRO का आखिरी चंद्र मिशन है। देखिए, पहली बात तो आप ये समझिए, ISRO का ये जो चंद्र मिशन सफल हुआ है, ये तो अभी वहां सैंपल देखेगा, उसका इमेजिंग करेगा, इमेजिंग करने के बाद में इमेजिंग करने के बाद में जो इमेज लेगा उसको फिर यहां पर अब भेजा भी जा रहा है, इमेज को भेजा जाएगा। और अभी दो हफ्ते तक, मतलब कि एक चंद्रमास तक बोल सकते हैं, अर्ध चंद्रमास तक, पंद्रह दिनों तक ये सारी प्रक्रिया चलेंगी। उसके बाद में अभी ये कहा जा रहा है कि जब भविष्य का चंद्र मिशन भेजा जाएगा तो उस समय कोशिश ये की जाएगी कि जो सैंपल वहां पर कलेक्ट किए गए, अभी तो इमेज ही भेजा जा रहा है, तो इमेज में चीजों को एनालाइज किया जाएगा। ये कहा जा रहा है कि भविष्य में जो सैंपल वहां से वहां इकट्ठा किया जाएगा, वहां से फिर यहां पर पृथ्वी पर फिर से उसको वापस भेजा जाएगा। तो अभी ISRO के सामने एक जो नया स्टेप होने वाला है वो ये है कि वहां से सैंपल को कलेक्ट करना चंद्रमा पर से, उसके बाद में फिर उसको कहां भेजना, उसको लेबोरेटरी में यहां पर पृथ्वी पर भेजना। तो ISRO के सामने ये है। तो पहली बात यह है कि ये ISRO का आखिरी चंद्र मिशन नहीं है, ये ISRO का अभी इनिशियल फेज का मिशन है। यहां पर आप देखेंगे लूपेक्स नामक एक मिशन और भेजे जाने की बात चल रही है, जिसमें ISRO किसकी मदद लेगी, जापान की स्पेस एजेंसी की मदद लेगी। तो लूपेक्स नामक मिशन 2024-25 में आप देखेंगे 2024-25 के लिए मिशन तैयार किया गया है और इसमें ISRO और प्लस जापान की स्पेस एजेंसी है जाक्सा, ठीक है, इसके मदद से इसको भेजा जाएगा। अब इसमें ISRO का क्या रोल होगा, जाक्सा का क्या रोल होगा? तो जाक्सा इसमें क्या प्रोवाइड करवाएगा? एक तो रोवर प्रोवाइड करवाएगा, जैसे अभी प्रज्ञान रोवर हमारा चंद्रमा की सतह पर मूव कर रहा है। दूसरा launch vehicle, launch vehicle, launch vehicle की भी व्यवस्था कौन करेगा इसमें? जाक्सा करेगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस तरीके के पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि लूपेक्स नामक मिशन किसके किसके सहयोग से भेजा जा रहा है, इसमें जापान की जो अंतरिक्ष एजेंसी है वो किस तरीके से सहयोग करेगी। फिर आप देखेंगे ISRO का क्या रोल होगा, ISRO इसमें लैंडर प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें 2024-25 के लिए भेजा है। अब इसका मिशन क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? अगर उद्देश्य की बात करें तो आप देखेंगे दो चीजों को एक्सप्लोर करने के लिए इसको भेजा गया है। पहला इसमें परमानेंटली शेडेड पोलर रीजन, इसमें नाम से ही पता हो रहा है। लूपेक्स का फुल फॉर्म क्या होगा? आप देखें लूपेक्स का फुल फॉर्म होगा लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन। अब इसमें देखिए नाम से ही विदित हो रहा है, लूनर मतलब चंद्रमा की, पोलर मतलब ध्रुवीय, एक्सप्लोरेशन मतलब कि वहां की जांच करना। तो चंद्रमा के ध्रुवीय कक्षा की जांच करना, और वो भी किस क्षेत्र की, परमानेंटली शेडेड पोलर रीजन की जांच करना। परमानेंटली शेडेड पोलर रीजन का मतलब क्या है कि जहां पर अस्थायी रूप से अंधेरा रहता है, उस क्षेत्र की जांच करने के लिए इसको भेजा जाएगा। जापान और ISRO के सहयोग से इसको भेजा जाएगा। दूसरी बात इसमें क्या कहा जा रहा है, दूसरी बात यह कहा जा रहा है कि इसमें एक संभावना की तलाश की जाएगी कि क्या यहां पर कोई लॉन्ग टर्म स्टेशन को स्टेब्लिश करने की कोई संभावना है, क्या स्टेब्लिश किया जा सकता है। जिस तरीके से आपने देखा होगा कि इंटरनेशनल स्पेस जो आपका स्पेस रीजन है, स्पेस आपका स्टेशन है, उसी तरीके से आप देखेंगे यहां पर भी चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर भी या चंद्रमा के पोलर रीजन में भी एक station, long term station establish करने की पॉसिबिलिटी की तलाश की जाएगी। तो जैसे अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष जो स्टेशन है उसी तरीके से इसकी भी बात की जा रही है कि ये पॉसिबिलिटी की तलाश करेगा, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि ये भी कहा जा रहा है कि the next logical step to a lander to rover mission sample return. मैंने आपको बताया कि सैंपल रिटर्न एक प्रकार से काफी जटिल प्रक्रिया है, चंद्रमा की सतह पर जाना, वहां पर सैंपल इकट्ठा करना, सैंपल इकट्ठा करने के बाद में फिर उसको वापस पृथ्वी पर लाना। ये काम जो है 2020 में आप देखेंगे चाइना की एक मिशन चाइना ने भेजा था, चांग ई फाइव, चांग ई फाइव ने ये काम किया है। तो अभी ये कहा जा रहा है कि आगामी समय में ISRO भी जो है सैंपल रिटर्न करने का काम करेगी। ये एक लॉजिकल स्टेप होगा, लैंडर और रोवर मिशन के तहत ऐसा किया जाएगा। तो अब हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि ISRO का एक तो मैंने बताया कि आपका लूपेक्स हो गया, लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन हो गया जो जाक्सा और ISRO की मदद से जाएगा। फिर आगामी आप देखेंगे कि ISRO का आगामी मिशन है सूर्य मिशन, जिसको aditya l1 नाम से हम लोग जानते हैं। और अगर बात करें कि Chandrayaan-3 के बाद किसी की जोर शोर से तैयारी चल रही है तो वो है आदित्य एल वन। अब आदित्य एल वन में क्या किया जाएगा? आदित्य आप नाम से ही विदित हो रहा है कि सूर्य की रिसर्च करने के बारे में इसको भेजा जा रहा है, सूर्य की खोज करने के बारे में, सूर्य का सोलर फ्लेयर्स क्या है, जो सोलर जो विंड्स हैं उसके बारे में रिसर्च करने के लिए भेजा जा रहा है। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि स्पेसक्राफ्ट को सन अर्थ सिस्टम के बीच में लेग्रेंजियन पॉइंट वन के चारों तरफ हॉलो ऑर्बिट में इसको स्थापित किया जाएगा। अब क्वेश्चन यहां पर यह उठता है कि हॉलो ऑर्बिट है क्या, लेग्रेंजियन पॉइंट है क्या? तो आपने ये पढ़ा ही होगा, साइंस की किताब में पढ़ा ही होगा कि लेग्रेंजियन पॉइंट एक ऐसे बिंदु होते हैं अंतरिक्ष में, एक ऐसे बिंदु होते हैं, एक ऐसे पॉइंट होते हैं जहां पर किसी भी ऑब्जेक्ट को जब भेजा जाता है तो वो क्या हो जाते हैं, वो स्टे हो जाते हैं, वहीं पर रुक जाते हैं। और आप देखेंगे कि लेग्रेंजियन पॉइंट हमारे अंतरिक्ष में पांच टाइप के, पांच लेग्रेंजियन पॉइंट बेसिकली हमें दिखाई पड़ते हैं। एल वन है, एल टू है और उसके बाद में एल थ्री है, ये तीनों एक रेखीय उसमें होते हैं, और एल फोर है, एल फाइव है, तो ये एक रेखीय जो है इनकी स्थिति रहती है। उसके बाद में एल फोर एल फाइव की स्थिति लगभग त्रिभुजाकार अवस्थिति में इनका वो दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो लेग्रेंजियन पॉइंट क्या होता है? लेग्रेंजियन पॉइंट वो होता है जहां पर किसी भी वस्तु को भेजा जाए तो वो स्टे कर जाता है। अब स्टे करने का रीजन क्या है दोस्तों? पहली बात यह है कि दो बड़े द्रव्यमान वाले ऑब्जेक्ट के बीच में किसी भी छोटे ऑब्जेक्ट को अगर भेजा जाएगा तो इनका गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशनल पुल जो खिंचाव रहता है, फोर्स रहता है, और इसका ग्रेविटेशनल फोर्स यहां पर आप देखेंगे कि लगभग नगण्य हो जाता है, मतलब दोनों का बैलेंस हो जाता है। अब ऐसे कंडीशन में किसी भी ऑब्जेक्ट को L1 पर ये जो है स्पेसक्राफ्ट भेजा जा रहा है, अब यहां पर किसी भी ऑब्जेक्ट को रखा जाएगा तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, हो जाएगा, वो बिल्कुल स्टे हो जाएगा, बिल्कुल स्टे हो जाएगा। और स्टे होने के बाद में आप देखेंगे कि इसके इसके केंद्र की तरफ एक सेंट्रीपेटल फोर्स लगता है और वो सेंट्रीपेटल फोर्स जो है इसको ऑर्बिटल में चारों तरफ मूव करने के लिए एक फोर्स प्रदान करेगा। तो आप यहां पर देखें, दो बड़े द्रव्यमानों का ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर होता है किसके, एक छोटी वस्तु के लिए आवश्यक सेंट्रीपेटल फोर्स के। तो आपने ये पढ़ा भी होगा ट्वेल्थ क्लास में कि सेंट्रीपेटल फोर्स एक होता है जो केंद्र की ओर लगता है और एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है जो केंद्र से बाहर की तरफ लगता है। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो दो बड़े द्रव्यमान है, खासकर सन और अर्थ की बात की जा रही है, उनके बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स, यहां पर एक ऐसा बिंदु होता है L1 point जहां पर बराबर होता है और ऐसे कंडीशन में किसी ऑब्जेक्ट को भेजा जाता है तो स्टे हो जाता है। ये किसके बराबर हो जाएगा, ये सेंट्रीपेटल फोर्स के, एक छोटी वस्तु के सेंट्रीपेटल फोर्स के बराबर हो जाएगा। ऐसे कंडीशन में ये एक नियत वे में घूमेगी और कहीं भी इधर उधर नहीं होगी, डगमगाएगी नहीं, एक स्टे पोजीशन में ये घूमेगी। और इसी वजह से कहा जा रहा है कि जो स्पेसक्राफ्ट भेजा जाएगा उसमें कम ईंधन लगेगी। तो आप यहां पर देखेंगे ये कहा भी जा रहा है कि L1 पॉइंट पर इसको क्यों भेजा जा रहा है। देखिए यहां पर L1 पॉइंट के हॉलो ऑर्बिट, हॉलो ऑर्बिट का मतलब क्या हुआ? हेलो ऑर्बिट का मतलब ये हुआ कि प्रभामंडल कक्ष, ये जो ऐसे घूमेगा, मूव करेगा, तो इसको प्रभामंडल कक्ष बोलते हैं। यहां पर क्या करेगा, यहां पर सूर्य की 24 घंटे इमेजिंग करने का इसे मौका मिल जाएगा बिना किसी, बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के, बिना किसी बाधा के ये सूर्य की इमेजिंग कर सकता है। तो सबसे पहले बात यह है कि L1 पॉइंट के हेलो ऑर्बिट में क्यों भेजा जा रहा है। यहां पर सूर्य, सूर्य की इमेजिंग, इमेजिंग कर सकता है, कर सकता है स्पेसक्राफ्ट बिना किसी, बिना किसी बाधा के, बाधा के। और दूसरी बात यह है कि ये 24 आवर एक्टिव रहेगा, 24 आवर एक्टिव रहेगा, बिना किसी बाधा के इमेजिंग कर सकता है। तीसरी बात यह है कि स्पेसक्राफ्ट में, स्पेसक्राफ्ट में ईंधन कम खर्च होगा। अच्छा, आप खुद सोचिए स्पेसक्राफ्ट में ईंधन कम क्यों खर्च होगा? क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट यहां पर स्टे हो जाएगी, स्टे होने के बाद में एक ही पोजीशन में वो क्या करेगी, मूव करेगी। तो ऐसे कंडीशन में आप खुद सोचें, जब आप बाइक ड्राइव करते हैं और एक ही रफ्तार से, एक ही रफ्तार से, एक ही स्पीड से आप बाइक ड्राइव करते हैं, तो ऐसे कंडीशन में आप देखेंगे कि तेल कम खर्च होता है। इसी वजह से L1 पॉइंट पे इसको भेजा जा रहा है। तो ये बातें हैं। दूसरी बात यह है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ऑब्जेक्टिव की बात करें तो मैंने आपको बताया कि सोलर फ्लेयर्स है, ठीक है, सूर्य का कोरोना वाला पार्ट है उसका अध्ययन करना है, सूर्य का कोरोना, कोरोना का अध्ययन करना है। दूसरा सोलर फ्लेयर्स, तीसरा solar winds, solar mass ejection, ठीक है। तो इन सभी चीजों का अध्ययन करने के लिए इसको भेजा गया है। तो ये ऑब्जेक्टिव है इसका, इस वजह से इसको भेजा गया है। तो इसी वजह से आप याद रखें कि आदित्य एल वन अर्ली सितंबर के आसपास, इसी अर्ली सितंबर के आसपास भेजे जाने की इसकी संभावना है। तो ये तो आदित्य एल वन की बात हो गई। अब हमारे सामने जो अगला मिशन है वो है वीनस मिशन। तो आप जानते हैं कि a trip to the evening star, हम लोग वीनस को सांझ का तारा बोलते हैं, भोर का तारा बोलते हैं। और इस तारे की जांच करने के लिए, यहां पर रिसर्च करने के लिए अपना ISRO एक मिशन भेजने की बात कर रहा है। ये परिकल्पित मिशन है, इसको भेजा जाएगा। आप देखेंगे ISRO के चीफ ने पिछले साल एक इनाग्रेशन होता है किसका, वेनुसियन साइंस का, अहमदाबाद में। उस समय इन्होंने कहा था कि हम एक ट्रिप करने जा रहे हैं वीनस की, होपफुली हम लोग नेक्स्ट ईयर तक इसको भेज देंगे। आप देखें hopefully within the next couple of year तक हम लोग भेज देंगे। ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार हो चुकी है, इसमें पैसे वैसे का खर्च कितना आएगा ये भी हम लोग एक एस्टिमेशन कर चुके हैं। ओवरऑल ये प्लान जो है तैयार है, अब इसको भेजा जा सकता है। लेकिन एक बात और भी है कि कुछ चैलेंजेस भी हैं वीनस के मिशन के लिए, आप देखेंगे, और चैलेंजेस जो भी हैं ISRO उसको स्वीकार करता है और दोस्तों ISRO उसको पूरा भी करता है। चंद्रयान 2 जब असफल हुआ था उस समय एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा था के सिवन जी का और साथ ही प्रधानमंत्री जी मिल मिल रहे थे, एक दूसरे से गले मिल रहे थे। वो बहुत ही हृदय विदारक घटना थी, आप देखेंगे हृदय विदारक दृश्य थी। उसको देखने के बाद ऐसा लग रहा था कि अब क्या होगा आगे, लेकिन चंद्रयान 3 कुछ समय के बाद में, भले ही 4 साल लग गए, कुछ समय के बाद में फिर से हिम्मत नहीं हारा ISRO और उसके बाद में चंद्रयान 3 कंप्लीटली पूरा हुआ, सॉफ्ट जो लैंडिंग थी वो पूरा हो गया। तो आप यहां पर देखेंगे जो वीनस मिशन है उसके सामने चैलेंज भी है। चैलेंज क्या है? इंटेंस हीट है, सबसे अत्यधिक गर्मी है वहां पर। दूसरी बात यह कही जा रही है कि क्रशिंग प्रेशर, मतलब एक इतना अधिक दबाव है कि वो किसी भी ऑब्जेक्ट को तोड़ सकता है, तो सबसे अधिक गर्मी है। दूसरा सबसे अधिक वहां पर दबाव है। तीसरी बात यह भी कहा जा रहा है कि वहां पर कॉन्स्टेंटली वॉल्केनिक एक्टिविटी भी दिखाई पड़ती है। अब ऐसे कंडीशन में किसी भी मिशन को भेजना और लंबे समय तक वहां पर रोकना ये काफी कठिन हो जाता है। आप देखेंगे 2013 के आसपास, मुझे एग्जैक्ट डेट याद नहीं आ रहा है, लेकिन एक रसिया का मिशन है सोवियत यूनियन का, वेनेरा 13, इसको भेजा गया था। और इसकी जटिलता की वजह से मैंने बताया कि जो चैलेंज है वीनस का, इसकी वजह से जो इसका मिशन है वो काफी देर तक नहीं रुक सका। लॉन्गेस्ट जो टाइम है वो केवल आप देखेंगे 2 घंटे तक ये मिशन सरवाइव कर सका। इसके अलावा फिर ये स्पेसक्राफ्ट सरवाइव नहीं कर सका। 1981 में, हाँ 1981 में सोवियत यूनियन की तरफ से वेनेरा 13 भेजा गया था वीनस के ऊपर। तो ये जो चैलेंजेस हैं इनको भी ISRO को ध्यान में रखना है। जो हमारा जो वीनस मिशन होने वाला है ये भी चैलेंज हमारे सामने है। अब आगामी जो मिशन है उसके बारे में बात करें तो गगनयान हमें दिखाई पड़ता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप पूछेंगे कि क्या ये ISRO का अंतरिक्ष में भेजे जाने वाला अंतिम उद्देश्य है, देखिए ISRO को पहले तो अभी अंतरिक्ष में ह्यूमनाइड रोबोट भेजना है, व्योम मित्रा आपने नाम सुना होगा, तो व्योम मित्रा पहले भेजी जाएगी। व्योम मित्रा को जो है एक प्रकार से ऑर्बिटल मॉड्यूल में बंद करके उसको भेजा जाएगा। उसके बाद में आप देखेंगे कि क्रू मेंबर भी उसके साथ जाएंगे और उसमें क्रू एस्केप सिस्टम भी लगा होगा, जिसमें आप देखेंगे कि ऑर्बिटल मॉड्यूल के माध्यम से जो अंतरिक्ष यात्री रहेंगे उसमें चारों तरफ घूमेंगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि इंसानों को अंतरिक्ष में भेजने के लिए gaganyaan mission की परिकल्पना ISRO ने कर रखी है।
gaganyaan mission की। अब gaganyaan mission की बात करें तो आप देखेंगे कि ये तीन दिनों का मिशन होगा। इसमें थोड़ा सा आपको इन बातों को ध्यान में रखना है। तीन दिनों का मिशन होगा, तीन अंतरिक्ष यात्री होंगे, तीन अंतरिक्ष यात्री होंगे, ठीक है। और उसके बाद में आप देखेंगे कि ये पृथ्वी के लो अर्थ ऑर्बिट में भेजा जाएगा, पृथ्वी के लो अर्थ ऑर्बिट में भेजा जाएगा, जो 400 किलोमीटर दूर की कक्षा है, वहां पर इसको भेजा जाएगा और लो अर्थ ऑर्बिट में चारों तरफ चक्कर लगाएगा। अगर हम लोग ISRO द्वारा प्रोवाइड बात करें जो इमेज की, तो आप देखेंगे कि अभी जो Chandrayaan-3 है वो लॉन्च व्हीकल मार्क 3 द्वारा भेजा गया है और इसके, इसके ऊपर विश्वास भी है कि ये भारी से भारी वेट को ले जाने में सक्षम है। तो आप देखेंगे कि एल वी एम थ्री, यहां पर जो रॉकेट का प्रयोग किया जा रहा है L V M three launch vehicle mark 3 के स्थान पे किसका प्रयोग किया जा रहा है, H L V M three, H L V M three. तो लॉन्च व्हीकल मार्क 3 के स्थान पर H L M V three human rated launch vehicle mark 3 का इस्तेमाल किया जा रहा है। और इसकी विशेषता क्या है, इसमें एक ऑर्बिटर, ऑर्बिटर मॉड्यूल शामिल होगा, ठीक है, जो क्या करेगा, आप यहां पर देखें ऑर्बिटल, सॉरी ऑर्बिटल नहीं, ऑर्बिटर, फिर से लिख दे रहा हूं, ऑर्बिटल मॉड्यूल। तो ये क्या करेगा, ये जो है चक्कर लगाएगा लो अर्थ ऑर्बिट में। यहां पर आप देखें ये आपका पूरा रॉकेट सिस्टम है। अब इस रॉकेट सिस्टम में क्या होगा, क्रायोजेनिक स्टेज है, यहां पर क्रायोजेनिक इंजन होगा, ऑर्बिटल मॉड्यूल है, यहीं पर अंतरिक्ष यात्री बैठे रहेंगे। यहां पर आप देख पा रहे होंगे ये ऑर्बिटल मॉड्यूल है, इसमें अंतरिक्ष यात्री के बैठने का स्थान होगा। जैसे भी आप कमरे में जो स्थिति देखते हैं रहने का, ठीक है, रहने का, खाने का, सारी व्यवस्था यहां पर की जाएगी। और यही ऑर्बिटल मॉड्यूल जो है इसी के माध्यम से लो अर्थ ऑर्बिट में चक्कर लगाया जाएगा। क्रू एस्केप सिस्टम में क्या होगा कि अगर आपातकालीन किसी प्रकार की कोई आपातकालीन स्थिति आ जाए कि अंतरिक्ष यात्री के जान को खतरा है, तो ऐसे कंडीशन में इस एस्केप सिस्टम के माध्यम से अंतरिक्ष यात्री बाहर निकल सकेंगे। तो क्रू एस्केप सिस्टम है, ऑर्बिटल मॉड्यूल है और जो लॉन्च व्हीकल है एल वी एम थ्री से एच एल वी एम थ्री का प्रयोग इसमें किया जाएगा। तो ये तो आपका gaganyaan mission है, जो एक प्रकार से आप कह भी सकते हैं कि जिस तरीके से और जो आ, स्पेस एजेंसीज हैं जैसे नासा है, ठीक है, रॉस्कोमॉस है, इस तरीके के जो स्पेस एजेंसी या यूरोपियन स्पेस एजेंसी मानव मिशन को, अंतरिक्ष मानव मिशन को जो है पूरा कर चुके हैं। तो ISRO को भी, ISRO की भी कोशिश है कि मानव अंतरिक्ष मिशन को भावी भविष्य में पूरा किया जाए। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि गगनयान भी भेजा जा रहा है। अब हमारे सामने आज का अभ्यास प्रश्न है, लूपेक्स लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन नामक मिशन में निम्न में से कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी ISRO की सहयोगी होगी? तो आपके सामने विकल्प है, मैंने विस्तृत तरीके से आपको बता रखा है। आप देखें NASA, JAXA, European space agency या रॉस्कोमोस। तो सही विकल्प इसका क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबी हो गई है, लेकिन मुझे आशा है कि ये वीडियो बेहतर तरीके से आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ, नए आर्टिकल के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।